Rural Voice AgriTech Show presented by National Cooperative Development Corporation. नमस्कार, रूरल वॉइस में आपका स्वागत है। मैं हूं हरवीर सिंह और हाजिर हूं Rural Voice AgriTech Show presented by National Cooperative Development Corporation को लेकर। इस शो में हम एक ऐसी तकनीक के बारे में जानकारी देते हैं जिसका उपयोग किसान करके अपने उत्पादन लागत को कम कर आमदनी में बेहतरी से आगे बढ़ सकता है, अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर कर सकता है। इस तकनीक के बारे में जानकारी देने के लिए, उसकी बारीकियां समझाने के लिए हम एक एक्सपर्ट वैज्ञानिक से बात करते हैं और इसके साथ ही इस तकनीक का उपयोग करने वाले एक व्यक्ति से भी बात करते हैं जो इस तकनीक के व्यवहारिक पक्ष को आपके सामने रखते हैं। कृषि क्षेत्र में नई टेक्नोलॉजी का उपयोग लगातार बढ़ रहा है, इसमें सूचना प्रौद्योगिकी का उपयोग भी तेज़ी से हो रहा है। आज का हमारा विषय है स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर्स, जिनका उपयोग किसान कृषि उत्पादन की बेहतरी के लिए कर सकता है। ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी है। आइए शुरू करते हैं आज का रूरल वॉइस AGRITECH SHOW. कृषि क्षेत्र में लगातार नई तकनीक का उपयोग बढ़ रहा है। सूचना प्रौद्योगिकी ने जीवन के हर क्षेत्र को छुआ है और कृषि क्षेत्र भी इससे अलग नहीं है। अब कृषि क्षेत्र में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का चलन बढ़ने से हमारे सामने दो फायदे आए हैं। एक तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, दूसरे स्मार्टफोन के सेंसर किसानों के लिए मददगार साबित हो रहा है। आज हर किसान के हाथ में लगभग स्मार्टफोन पहुंच गया है। स्मार्टफोन का उपयोग, स्मार्टफोन के जो सेंसर हैं उनके जरिए खेत, खेत की मिट्टी, फसल की स्थिति, तापमान, ये सब तमाम सारी जानकारी एकत्र करने में किया जा रहा है और इस जानकारी के आधार पर किसान को उसके फसल के लिए क्या बेहतर फैसले लेने हैं, क्या कदम उठाना है, किस तरीके का पोषक तत्व इस्तेमाल करना है, फसल के रोग को दूर करने के लिए किस तरह का पेस्टिसाइड इस्तेमाल करना है, किस मौसम में फसल की बुआई करनी है, मिट्टी में क्या उर्वरक तत्व है, वहाँ पर कौन से उर्वरक इस्तेमाल करना है, इन तमाम सारी चीज़ों का विश्लेषण कर किसान को बताया जाता है कि वो एक बेहतर फसल कैसे ले सकता है और कैसे अपनी आमदनी को बेहतर कर सकता है। कृषि में स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर तकनीक के उपयोग को लेकर आज हमारे साथ बात करने के लिए एक्सपर्ट हैं ट्रिपल आईटी हैदराबाद के प्रोफेसर पी कृष्णा रेड्डी, जो कृषि क्षेत्र में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग का लंबा अनुभव रखते हैं। आइए बात करते हैं प्रोफेसर पी कृष्णा रेड्डी से।
Professor P Krishna Reddy, rural voice AGRITECH SHOW में आपका स्वागत है।
Thank you.
मेरा आपसे एक पहला सवाल ये है कि ये स्मार्टफोन सेंसर की हम बात करते हैं, ये क्या होता है और इसका ये किस तरीके से काम करता है? अगर हम खासतौर से कृषि के संदर्भ में, एग्रीकल्चर की जो जरूरत है उसके संदर्भ में हम बात करें तो।
अगर ये एग्रीकल्चर के बात है तो स्मार्टफोन से लोग बहुत सारा म्यूचुअल इंफॉर्मेशन शेयरिंग के लिए स्मार्टफोन बहुत सारा इस्तेमाल हो रहा है। इसके अलावा जो क्रॉप प्रॉब्लम जानने के लिए बहुत सारा कंपनियों ने क्या किया है कि वो इमेज बेस्ड ऐप्स डेवलप किया हुआ है। भारत सरकार भी बहुत सारा फंडिंग दे रहा है, बहुत सारा यूनिवर्सिटी भी इमेज बेस्ड प्रॉब्लम डिटेक्शन, समस्या जो क्रॉप की फसल की समस्या है उसको फोटोग्राफ देख के फोटोग्राफ दूसरा साइंटिस्ट को भेजना एक तरह स्मार्टफोन यूज हो रहा है। और ऑटोमेटिकली उस स्मार्टफोन के अंदर जो प्रोग्राम है ऑटोमेटिकली वो डिटेक्ट कर सकता है। हाँ,
स्मार्टफोन के जो सेंसर हैं वो किस तरीके से इस्तेमाल हो रहे हैं?
वो ये ना स्मार्टफोन है ना, ऑटोमेटिक टेम्परेचर को आपको पता चलेगा टेम्परेचर का आज का टेम्परेचर क्या है। एंड ये टेम्परेचर पता करने से क्या हो कि प्रॉब्लम कौन सा प्रॉब्लम आ सकता है, ये सब पता चल सकता है। बट इतना सीधा फार्मर अगर इंटेलिजेंट फार्मर है समझो, वो फिश फार्मिंग कर रहा है, फिश पॉन्ड को फार्म कर रहा है, वो टेम्परेचर को बहुत जरूरी इंफॉर्मेशन है। तो ये लोग यूज कर सकते हैं, बट ज्यादातर लोग क्या है फसल का प्रॉब्लम फाइंड आउट करने के लिए स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं। बेसिकली एज ए सेंसर आप देख दिया तो आजकल क्या हो रहा है कि वो सॉइल सेंसर तो अवेलेबल है, बट किसानों को एजुकेशन करने की जरूरत है, जरूरत है। किसान के पास स्मार्टफोन है, बट डिफरेंट ऐप्स को कैसे यूज करना है, सॉइल सेंसर ऐप है, फोटोग्राफिक ऐप है, वो कैपेसिटी बिल्डिंग है, वो करना जरूरी है, इंटेंसिव करना जरूरी है।
तो प्रोफेसर रेड्डी, आप रूरल वॉइस AGRITECH SHOW में हमारे साथ आए और आपने स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर और उसके जितने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग के फायदे हैं एग्रीकल्चर में, उसके बारे में विस्तार से जानकारी दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much.
जैसा कि अभी आपने हमारे एक्सपर्ट साइंटिस्ट को सुना, और अब हम बात करते हैं अपने दूसरे मेहमान से। हमारे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर राजकुमार धाकड़, जो आई ए आर आई में साइंटिस्ट हैं, एग्रीकल्चरल फिजिक्स डिवीजन में। आइए बात करते हैं डॉक्टर राजकुमार धाकड़ से। Doctor Rajkumar Dhakad, rural voice AGRITECH SHOW में आपका स्वागत है।
मेरा पहला सवाल आपसे है कि जो स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर यानी हमारे स्मार्टफोन में जो सेंसर हैं वो क्या होते हैं, उनको हम कैसे पहचानें कि इसमें सेंसर हैं और फिर कैसे काम करते हैं?
मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि जैसा कि आप जानते हैं स्मार्टफोन सेंसर्स में दो मुख्य भाग हैं। पहला भाग है स्मार्टफोन, दूसरा भाग है सेंसर। तो आप तो जानते ही हैं कि स्मार्टफोन क्या होते हैं। स्मार्टफोन से ना केवल हम टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं, फ़ोन कॉल कर सकते हैं और बहुत कुछ हम ज़्यादा कर सकते हैं। तो वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, उससे फ़ोटो भी ले सकते हैं। दूसरा भाग है सेंसर। सेंसर एक ऐसा उपकरण होता है जो कि किसी भी चीज़ और पदार्थ की भौतिक मात्रा के आधार पर एक सिग्नल जनरेट करता है। उस सिग्नल को सेंसर के द्वारा डिटेक्ट कर लिया जाता है। आजकल के स्मार्टफोन में बहुत सारे सेंसर्स इनबिल्ट होते हैं। मैं उनको पांच श्रेणियों में वर्गीकृत करना चाहूँगा। पहला सेंसर है मोशन सेंसर। मोशन सेंसर में होते हैं मैग्नेटोमीटर, एक्सेलरोमीटर, गायरोस्कोप। इन सब सेंसर्स का काम कृषि मशीन और नेविगेशन, रोबोट के नेविगेशंस में किया जाता है। दूसरे सेंसर्स है इमेज सेंसर्स। इन इमेज सेंसर्स में हाई रेजोल्यूशन सेमीकंडक्टर्स होते हैं, सीमोस सेंसर्स होते हैं। इन सेंसर्स के द्वारा हम फोटो लेते हैं और इस फोटो के द्वारा एनालिसिस करके हम फसल की जैविक अजैविक स्थिति का पता लगा सकते हैं, उसकी फसल की वृद्धि की स्थिति का पता लगा सकते हैं। तीसरा सेंसर है इन्वायरमेंटल सेंसर। इसमें आर्द्रता के, तापमान के, प्रेशर के सेंसर्स होते हैं। इन सेंसर के डेटा को हम जलवायु कीट मॉडल में उपयोग करके कीटों के पूर्वानुमान का पता लगाया जा सकता है। फोर्थ सेंसर से हैं पोजीशन सेंसर, जिसमें जीपीएस इंक्लूड होता है, जीपीएस रिसीवर। इसमें जैसे हम जियो टैगिंग और जियो फेंसिंग से किसी खेत में मृदा का नमूना लिया तो उसके भौगोलिक स्थिति का पता लगा सकते हैं। पांचवा सेंसर है कनेक्टिविटी मॉडम। इसमें वाईफाई, ब्लूटूथ, एनएफसी इंक्लूड होते हैं। इस इससे हम दूरस्थ जो सेंसर्स है उनका डेटा प्राप्त कर सकते हैं और उसको दूरस्थ सर्वर पर भी भेज सकते हैं।
तो कृषि क्षेत्र के लिए जो सेंसर्स हैं उनका किस तरीके से उपयोग हो रहा है और कैसे उससे जो इंफॉर्मेशन मिलती है उसका विश्लेषण होता है?
जो भी सेंसर से डेटा आता है वो सेंसर्स के डेटा पे हम एक मॉडल तैयार करते हैं। वो मॉडल हम चाहे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार करें, मशीन लर्निंग से तैयार करें या डीप लर्निंग से, और सिंपल रिग्रेशन मॉडल भी बना सकते हैं। उस मॉडल के आधार पर हम कृषि के अनुप्रयोगों की जानकारी देते हैं। एक उदाहरण देना चाहूँगा, जैसे हमने एक रोगग्रसित पौधे का फोटो लिया और उस फोटो को हाँ उस पर मॉडल लगा के हमने पता लगा लिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से कि ये कौन सा रोग है। एक बार हमें रोग डायग्नोसिस हो गया तो हम ये उसका निदान भी बता सकते हैं। तो इसी तरीके से बहुत सारी एप्लीकेशंस है जो कि जल प्रबंधन के लिए यूज हो रही है, रोग प्रबंधन के लिए यूज हो रही है, और भी बहुत तरीके की एप्लीकेशंस है जो कि कृषि में यूज की जा रही है।
तो ये आने वाले दिनों में कितना उपयोग इसका आप देख रहे हैं, किस तरीके से बढ़ेगा?
आप देखेंगे कि स्मार्टफोन है जो कि सटीक कृषि का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। किसान इस स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर की वजह से अपने फिंगर टिप्स पे खेत की पूरी जानकारी रख सकता है, चाहे वो मृदा की हो या पानी की हो या फिर फसल की हो। और उससे जो डेटा आएगा उस पर रियल टाइम विश्लेषण किया जा सकता है। रियल टाइम विश्लेषण करके एक किसान को अलर्ट भी जारी किया जा सकता है, जिससे कि वो सूचित निर्णय ले सकता है। तो आप देखेंगे कि हम जैसे प्रिसीजन एग्रीकल्चर का मतलब है सटीक और सही समय पर इनपुट्स का एप्लीकेशन करना। तो अगर हम इनपुट्स का सही और सही मात्रा में एप्लीकेशंस करेंगे तो उससे इनपुट लागत में कमी आएगी। इनपुट लागत में कमी आएगी और उसके साथ साथ उसके उत्पादन में भी वृद्धि होगी, तो उससे आय में दुगनी वृद्धि होगी। और साथ में जब इनपुट लागत कम कम होगी, हम इनपुट कम डाल रहे हैं, तो आप देखेंगे कि उससे पर्यावरण का प्रदूषण भी कम होगा, तो उसकी दक्षता बढ़ रही है। दक्षता बढ़ रही है तो इसका मतलब आप टिकाऊ कृषि प्रणाली को बढ़ावा दे रहे हैं।
तो डॉक्टर ढाका, ये बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है और आने वाले दिनों में इसका उपयोग बढ़ेगा, तो किसान बड़े पैमाने पर इसका इस्तेमाल करें। हर किसान के हाथ में आज स्मार्टफोन है, तो आप किसानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
अभी आप देखेंगे कि स्मार्टफोन ने शिक्षा, स्वास्थ्य और मनोरंजन के क्षेत्र में क्रांति ला दी है, लेकिन कृषि के क्षेत्र में इनका उपयोग अभी भी सीमित है। लेकिन इसके अनुप्रयोगों के डेवलपमेंट में लगातार वृद्धि हो रही है। अभी भी बहुत सारी चीज़ों के लिए एप्लीकेशन डेवलप की जा चुकी है, जैसे फसल के रोग का पता लगाना है एक सीमित स्तर पर। तो अभी जो एप्लीकेशंस डेवलप हो गई है उनको किसान अपने यूज करना चालू करें, जिससे कि वो उनके सीख जाएगा कि कैसे यूज करना है। अब जैसे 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 एप्लीकेशन का डेवलपमेंट बढ़ता जाएगा तो उनको और फ़ायदा होगा कि कैसे यूज करना है।
तो डॉक्टर धाकड़, आप रूरल वॉइस AGRITECH SHOW में आए और आपने स्मार्टफोन बेस्ड सेंसर जो टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर विस्तार से जानकारी दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
उम्मीद है रूरल वॉइस AGRITECH SHOW का यह एपिसोड आपको पसंद आया होगा। इस शो में बस इतना ही। अगले एपिसोड में हम फिर एक नई कृषि तकनीक की जानकारी लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमारे YouTube channel rural voice in को ज़रूर सब्सक्राइब करें। YouTube के बेल आइकन को क्लिक कर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। रूरल वॉइस AGRITECH SHOW की अधिक जानकारी आप हमारे email, social media handles, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram और लिंक्डइन पर भी हासिल कर सकते हैं।